हेलो डियर स्टूडेंट्स, अगर मैं आपसे पूछूं कि Sulphuric Acid जो H2SO4 जिसका फॉर्मूला होता है उसमें total number of coordinate bonds कितने होते हैं, तो क्या आपको इसका जवाब पता है? नहीं पता है तो आप ये वीडियो को देखिए, आपको मैं Lewis Dot Structure बनाऊंगा और उसी के थ्रू आपको नंबर ऑफ coordinate bond भी बता दूंगा कि टोटल कितने होते हैं। ठीक है दोस्तों, तो सबसे पहले यहां पर हम Lewis Dot Structure जब बनाने जाएंगे तो हमारे पास फॉर्मूला है H2SO4। तो यहां हाइड्रोजन जो होता है हमेशा टर्मिनल में होता है, आखिरी में जोड़ा जाता है, साइड में जोड़ा जाता है। तो सेंटर में हमारा होगा सल्फर, सल्फर हमने लिखा, और O4 है तो इसके चारों तरफ चार ऑक्सीजन, 1 2 3 एंड 4, ये टोटल मैंने 4 ऑक्सीजन शो कर दिया। ठीक है, अब क्या है H2। अब कोई भी दो ऑक्सीजन के साइड में हाइड्रोजन को आप शो कर दीजिए। ठीक है, इस तरह से आपने शो कर दिया। अब आप क्या करिए, इनके वैलेंस शेल में, हर एक एटम के वैलेंस शेल में कितना इलेक्ट्रॉन होता है, जैसे जिसे हम लोग वैलेंस इलेक्ट्रॉन कहते हैं, पहले आप उसे ड्रॉ कर लीजिए। तो चूंकि ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन के वैलेंस शेल में 6 इलेक्ट्रॉन होता है, तो आप ड्रॉ कर लीजिए 1 2 3 4 5 6। ठीक है, वैसे यहां पर कर लीजिए 1 2 3 4 5 6 हो गया। इस ऑक्सीजन में भी कर लीजिए 1 2 3 4 5 6, वैसे यहां पर कर लीजिए 1 2 3 4 5 6 हो गया। अब जो सल्फर होता है उसके वैलेंस शेल में, तो चूंकि सल्फर भी ऑक्सीजन फैमिली से ही बिलोंग करता है तो इसके भी वैलेंस शेल में 6 इलेक्ट्रॉन होगा, तो इसको भी ड्रॉ कर लीजिए 1 2 3 4 5 6 हो गया दोस्तों। अब यहां पर हाइड्रोजन को शो करना है, हाइड्रोजन के वैलेंस शेल में कितना इलेक्ट्रॉन होगा, तो हाइड्रोजन के वैलेंस शेल में आपको पता है 1 इलेक्ट्रॉन होता है, तो एक यहां पर एक यहां पर शो कर दीजिए। ठीक है, अब आपको क्या करना है, ऑक्टेट पूरा करवाना है। ठीक है, अब हाइड्रोजन को सबसे पहले यहां पर देखिए, हाइड्रोजन ऑक्टेट नहीं यहां पर पूरा करेगा क्योंकि हीलियम हमारा, जिसके हीलियम हीलियम जिसके वैलेंस शेल में या यूं कह लीजिए टोटल 2 इलेक्ट्रॉन ही होता है, फिर भी ये इनर्ट गैस में आता है जो कि एक एक्सेप्शन है। तो हाइड्रोजन अपने पड़ोसी इनर्ट गैस के जैसा बनना चाहेगा जो कि हीलियम है, तो हीलियम में कितना होता है, 2 होता है। तो हाइड्रोजन के पास पहले से 1 इलेक्ट्रॉन है, वो इस ऑक्सीजन से बोलेगा ऑक्सीजन भैया, ऑक्सीजन भैया हमको एक इलेक्ट्रॉन शेयर में दे दीजिए। ठीक है, तो हाइड्रोजन क्या करेगा, वो ऑक्सीजन से जब मदद मांगता है तो ऑक्सीजन बोलता है भाई ले लो। ठीक है, लेकिन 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 ऑक्सीजन ने शर्त रखा कि भैया मैं जितना शेयर में तुम्हें इलेक्ट्रॉन दे रहा हूं तुम भी बदले में मुझे उतना इलेक्ट्रॉन दोगे। ठीक है, जिसे हम लोग क्या कहते हैं, म्यूचुअल शेयरिंग जो हो रहा है, जिसको हम लोग कहते हैं covalent bond. ठीक है, तो ये covalent bond बना रहा है। तो हाइड्रोजन बोलता है ठीक भैया। अब वैसे ये हाइड्रोजन भी क्या करता है, एक इलेक्ट्रॉन है, एक शेयरिंग में इनसे मांगता है भैया भैया हमको दे दीजिए शेयरिंग में, तो ये शेयरिंग में ऑक्सीजन दे देता है। तो हाइड्रोजन दोनों अपना दो इलेक्ट्रॉन पूरा करके हीलियम जैसा बना लेते हैं। ठीक है, इनर्ट गैस जैसा कॉन्फ़िगरेशन का हो गया। अब अब उसके बाद यहां पर आइए, इन दोनों को देख रहे हैं, इनको आप आखिरी में हाथ लगाइएगा। ठीक है, अब जैसे ही यहां पर आप आए तो सल्फर से ऑक्सीजन क्या करेगा, एक इलेक्ट्रॉन शेयर में मांगेगा। क्यों मांगेगा, पहले से सिक्स इलेक्ट्रॉन था, एक हाइड्रोजन से शेयरिंग में मिल गया सेवन हो गया, और एक सल्फर से ऑक्सीजन ले लेगा शेयर में इलेक्ट्रॉन, तो इसका ऑक्टेट क्या हो गया, ऑक्सीजन का पूरा हो गया। तो इसने भी अपना काम पूरा कर लिया, इसने भी, ऑक्सीजन ने भी अपना ऑक्टेट पूरा कर लिया। देखिए पहले से सिक्स है, एक सेवन और एक एट। वैसे ही इस साइड में भी ऑक्सीजन सेम काम करेगा, पहले से सिक्स उसके पास है, एक हाइड्रोजन से सेवन और एक सल्फर से यूज करते हुए ये अपना ऑक्टेट पूरा कर लिया। ठीक है, इस तरह से इसने भी इनर्ट गैस जैसा कॉन्फ़िगरेशन बना लिया। अब बचा सल्फर, तो सल्फर को सोचिए कि सल्फर ने ऑक्सीजन को अपना एक इलेक्ट्रॉन शेयर में दिया है, तो बदले में ऑक्सीजन से एक इलेक्ट्रॉन यूज करेगा। तो पहले से सिक्स है, इस ऑक्सीजन से एक इलेक्ट्रॉन शेयर में यूज करेगा तो सेवन हो जाएगा। वैसे इधर में भी एक इलेक्ट्रॉन इसको सल्फर ने हाइड्रोजन ऑक्सीजन को एक इलेक्ट्रॉन शेयर में दिया है, तो वैसे ही सल्फर इधर से भी एक इलेक्ट्रॉन शेयर मिलेगा। पहले से छह है, एक इस ऑक्सीजन से और एक इस ऑक्सीजन से, इनको कवर करते हुए सल्फर ने भी अपना ऑक्टेट पूरा कर लिया। ठीक है, ध्यान से देखिए आपको समझ में आ जाएगा। अब बात रह गई कि भैया ये भी तो सल्फर से ही जुड़े हैं, अब क्या करें। ठीक है, इनका भी ऑक्टेट पूरा करना है, लेकिन अब सल्फर शेयरिंग में नहीं देगा, उसका काम हो चुका है, तो क्या करें। तो यहां पर आप ध्यान दीजिएगा, अब चूंकि ये जुड़ा तो है, ये दोनों ऑक्सीजन सल्फर से जुड़े हुए हैं, तो यहां पर ध्यान दीजिएगा एक बॉन्ड होता है जिसे हम लोग कहते हैं coordinate bond. क्या कहते हैं, coordinate bond. ठीक है, ये भी क्या होता है, ये भी covalent bond होता है स्पेशल टाइप का। इसमें होता क्या है कि मान लीजिए एक एटम ए है और बी है, ठीक है। तो अभी आपने देखा म्यूचुअल शेयरिंग के बारे में कि अगर ऑक्सीजन एक इलेक्ट्रॉन हाइड्रोजन को शेयर में दिया तो हाइड्रोजन को भी बदले में शेयर में एक इलेक्ट्रॉन देना पड़ेगा अपना, ठीक है, शेयर में देना पड़ेगा। लेकिन coordinate bond जो स्पेशल टाइप का covalent bond है, यहां पर भी शेयरिंग हो रहा है, बट यहां पर कोई एक एटम अपना दो इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन पेयर क्या करता है, सामने वाले को शेयर में दे देता है। ध्यान दीजिएगा, शेयर में देता है मतलब ये भी covalent bond ही है, ठीक है, लेकिन बदले में सामने वाले से कोई भी इलेक्ट्रॉन यूज नहीं करेगा, ठीक है। इसने दो इलेक्ट्रॉन शेयर में दिया, अभी आप पढ़ रहे थे covalent bond के हिसाब से, तो आप बोलेंगे सर फिर ए जो एटम है ये भी अपना दो इलेक्ट्रॉन सामने वाले को देगा, नहीं। coordinate bond में यही खासियत होती है कि ये अपना दो इलेक्ट्रॉन मतलब इलेक्ट्रॉन पेयर सामने वाले को दे दिया शेयर में, लेकिन बदले में उसे कुछ नहीं लेगा। इस सिचुएशन में इसे हम लोग डोनर कहते हैं, डोनर एटम, और इसे हम लोग एक्सेप्टर कहते हैं, ठीक है दोस्तों, इसे एक्सेप्टर एटम कहते हैं। अब उसी बेसिस पर यहां पर काम होगा। और होता क्या, coordinate bond को जो एटम अपना इलेक्ट्रॉन पेयर दे रहा होता है वहां से एक एरो जैसे जनरेट करते हैं, जो रिसीव कर रहा होता है उसकी तरफ एरो हम दिखा देते हैं, ठीक है। और वही सेम चीज यहां पर होता है। ऑक्सीजन बोलता है सल्फर से, भैया तुमने तो अपना काम कर लिया पर हमें भी तुमसे जुड़ना है। सल्फर बोलता है भाई टेंशन नहीं लेने का, अपने पास भी इलेक्ट्रॉन अच्छा खासा है, मैं तुम्हारा टेंशन दूर कर दूंगा, घबराओ मत, तुम भी मुझसे जुड़ो, भाई के पास बहुत इलेक्ट्रॉन है, ठीक है। और सल्फर अपना क्या करता है, ये दो electron as a coordinate bond इस ऑक्सीजन को दे दिया। अब देखिए पहले से सिक्स था और दो इलेक्ट्रॉन इसने यूज करते हुए इस ऑक्सीजन ने भी अपना ऑक्टेट पूरा कर लिया। और इस तरह से इधर से भी ये दो इलेक्ट्रॉन पेयर इधर चला जाता है और इस ऑक्सीजन के पास सिक्स था, दो रिसीव करके, रिसीव करके, बट याद रखिएगा शेयरिंग वाला है, ठीक है, ऑक्टेट पूरा कर लिया। इस तरह से सब एटम ने अपना अपना ऑक्टेट पूरा कर लिया। अब आपको जवाब मिल चुका होगा कि Sulphuric Acid में टोटल coordinate bond कितने बनते हैं। जी हाँ, दो बनता है, एक ये और एक ये। तो इसका जवाब क्या हो जाएगा, टोटल दो बनता है। ठीक है दोस्तों, I hope so कि आपको समझ में आ चुका होगा। मैं एक प्रॉब्लम और ध्यान दीजिएगा, वीडियो में थोड़ा सा और समय दे दीजिए और कुछ चीज बता देता हूं। आप इसी स्ट्रक्चर को ऐसे भी ड्रॉ करते हुए देखे हैं, ठीक है, चीज यही है, मैं आपको बता दे रहा हूं बॉन्डिंग शो करके, ठीक है, और दो पैटर्न बता रहा हूं, वीडियो को स्विच मत करिए, आपको थोड़ा सा और समय देना होगा और आप बहुत अच्छा नॉलेज इस टॉपिक पर कवर कर लेंगे। सल्फर ने इस ऑक्सीजन को, ऊपर वाले ऑक्सीजन को इधर वाले को coordinate bond से किया तो ऐसे एरो दे दीजिए, बॉन्डिंग शो करते रहे। ये सल्फर इस ऑक्सीजन के साथ सिंगल बॉन्ड बनाया और ये ऑक्सीजन इस हाइड्रोजन के साथ सिंगल covalent bond बनाया, ऐसा हुआ। ठीक है, वीडियो स्विच मत करिएगा, मैं दोस्तों पहले से बोल रहा हूं, आप पहले एक बार थोड़ा सा समझ लीजिए कि मैं आगे क्या करने वाला हूं, उसको वेट करिए थोड़ा सा, आपको कुछ और सीखने को मिलेगा। इसने भी इधर सिंगल कोवेलेंट बना दिया। अब होता क्या, कई सारे बुक में आपको ऐसा दिखा हुआ दिखता है, ये है और इस ऑक्सीजन के साथ डबल बॉन्ड, इस ऑक्सीजन के साथ डबल बॉन्ड, और यहां पर ये सब सिंगल ऐसे जैसे था वैसे ही पड़ा रहता है। ठीक है, तो कई लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। एक्चुअली ध्यान दीजिएगा, ये covalent bond का ही एक टाइप है कोऑर्डिनेट, और यहां पर टोटल ये दो इलेक्ट्रॉन दे रहा है, उसी को ये लोग डबल बॉन्ड से शो करते हैं, बट रियल स्ट्रक्चर यही है। ठीक है दोस्तों, रियल स्ट्रक्चर यही है, इस चीज को आप दिमाग में बैठा लीजिए। तो अगर आपको लग रहा है कि Sulphuric Acid का काम तमाम आपने कर दिया है समझ करके, मतलब अब इनसे कोई डाउट आपको होने वाला नहीं है लुईस स्ट्रक्चर में कितना coordinate bond बनता है, कैसे ड्रॉ होता है, तो आप हमारे वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें, और दोस्तों एक काम आप जरूर करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए। Thank you so much for watching this video and have a nice day.